हेलो फ्रेंड्स, आज हमने स्ट्रीट स्टाइल चाउमीन बनाई है, वो भी एकदम आसान तरीके से, और ये बहुत टेस्टी भी बनी है। अगर आप इसे बनाना चाहते हैं तो चलिए zakia_ka_kitchen में। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। सबसे पहले कढ़ाई में दो लीटर पानी लेंगे, एक चम्मच नमक डालेंगे, इसे चला लेंगे। हम पानी को बॉयल नहीं करेंगे, सिर्फ पानी गरम करेंगे। जब ये गरम हो जाएगा तो इसमें Noodles डालेंगे। Noodles को हम ब्रेक नहीं करेंगे, पानी में ये पकने के बाद ख़ुद ब खुद नीचे चला जाएगा। यहाँ पर हमने प्लेन Noodles लिया है, जिस तरह से स्ट्रीट वाले लेते हैं। ये हमने 350 ग्राम लिया है। इसकी जगह आप हक्का Noodles या किसी भी ब्रांड का Noodles ले सकते हैं। इसे हम हाई फ्लेम पर 8 से 10 मिनट तक कुक करेंगे। ये देखिए नीचे चला गया है गर्म होने के बाद। ये Noodles के ऊपर डिपेंड है कि वो कितनी देर पकने में टाइम लेगा। ये देखिए ये बॉयल्ड हो रहा है। इसे हम चलाते हुए उबालेंगे, वरना ये नीचे लपटने लगेगा। हमने इसे करीब 8 मिनट तक पकाया है, ये कुक हो गया है। अब हम इसे ड्रेन करेंगे। ड्रेन करते ही हम इसे ठंडे पानी से धोएंगे। थोड़ा रगड़ते हुए धोएं जिससे सारा स्टार्च निकल जाए, ताकि ये आपस में चिपके भी नहीं। अब इसे एक थाली में फैला देंगे और दूसरी तरफ एक कढ़ाई चढ़ाएंगे। कढ़ाई में हम 2 टेबलस्पून ऑयल डालेंगे, जिसमें हमने 6-7 लहसुन की कलियों को बारीक काटा हुआ है उसे डालेंगे। इसे 5-6 सेकंड फ्राई करेंगे। अब हम हरी मिर्च और अदरक डालेंगे। 15 सेकंड तक इसे पकाएंगे। अब हम यहीं पर प्याज डालेंगे, इसे चला लें। अब हम गाजर डाल देंगे। यहीं पर पत्ता गोभी डालेंगे। आप अपनी पसंद की कोई भी सब्ज़ी ले सकते हैं। यहाँ पर हमने जो सब्ज़ियाँ ली हैं इसके अलावा अब यहीं पर हम शिमला मिर्च डालेंगे। अब इन सबको चला लें। हमें सब्ज़ियों को ज़्यादा देर नहीं कुक करना है क्योंकि इनका क्रंचीनेस होना चाहिए। हम इसको 2 ही मिनट तक पकाएंगे। अब हम यहीं पर नमक ऐड करेंगे, आधा चम्मच। इसे मिक्स कर लें।
अब यहीं पर हम विनीगर डालेंगे एक टेबल स्पून के करीब। एक table spoon dark soya sauce डालेंगे, एक table spoon red chilli sauce डालेंगे। अब इनको हाई फ्लेम पर हम कुक करेंगे दो मिनट तक। सब्जियों को हमें ज़्यादा नहीं पकाना है, ये हमने कुक कर लिया है हाई फ्लेम पर। अब यहीं पर हम Noodles ऐड करेंगे इसमें। देखिए सारे Noodles एकदम खिले खिले से अलग अलग से हैं। अब इन्हें मिक्स कर लें फॉक और चम्मच की मदद से, इस तरह से हिलाते हुए। अब हम इसमें डालेंगे आधी चम्मच काली मिर्च का पाउडर, आधी चम्मच ageno Moto. अब इन्हें मिला लें अच्छे से, क्योंकि ये हमने स्ट्रीट स्टाइल चाउमीन बनाई है, इसलिए इसमें ageno Moto तो बनता है। हम इसे दो मिनट और कुक करेंगे। हमारी चाउमीन लगभग तैयार है सर्व करने के लिए। तो आइए हम इसे सर्व करते हैं। ये देखिए बिल्कुल स्ट्रीट स्टाइल चाउमीन बनी है, इसका टेस्ट भी एकदम वही है। टेस्ट हम करके दिखाते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलिए।